जिस विधि से डीसी जनित्र में विद्युत वाहक बल प्रेरित होता है वह है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जब डीसी जनित्र को किसी प्राइम मूवर के सहायता से घुमाया जाता है तब उसमें एक विद्युत वाहक बल प्रेरित होता है। अतः इसका ऑप्शन नंबर दो सही होगा, गतिविधि। डीसी जनित्र का कार्य सिद्धांत है। जैसा कि हम सभी जानते हैं डीसी जनित्र में जो विद्युत वाहक बल पैदा होता है उसे चुंबकीय बल रेखाओं को काटना पड़ता है। अतः फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम पर कार्य करता है। ऑप्शन नंबर इसका तीन सही होगा। फैराडे के चुंबकीय प्रेरण नियम के अनुसार जब किसी चालक को चुंबकीय क्षेत्र में घुमाया जाता है तो उस चालक के सिरों पर एक विद्युत वाहक बल प्रेरित हो जाता है। अगर उस चालक के सिरों को बंद कर दिया जाए तो उस विद्युत वाहक बल के कारण उसमें एक विद्युत धारा प्रवाहित होने लगती है। अगला प्रश्न है, किसी चालक में विद्युत वाहक बल प्रेरित होने के लिए आवश्यक है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि चालक में विद्युत वाहक बल तभी प्रेरित होगी जब वो चालक उस चुंबकीय बल रेखाओं को कटिंग करेगा, या तो चुंबकीय बल रेखाएं गति होगी या तो फिर गतिमान चालक होगा, तभी दोनों साथ साथ गतिमान होंगे तो कटिंग नहीं होगी, चुंबकीय बल रेखाओं के फ्लक्स में परिवर्तन नहीं होगा। अतः दोनों में से कोई एक गतिमान होना चाहिए। अतः ऑप्शन नंबर फोर सही होगा इसका। यदि आर्मेचर को स्लिप रिंग से जोड़ दिया जाए तो आउटपुट होगा अल्टरनेटिंग धारा। अतः ऑप्शन नंबर ए सही होगा। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि किसी डीसी मशीन या किसी भी मशीन में जो भी विद्युत वाहक बल बनता है वो एसी नेचर का आता है, उसे हम कम्यूटेटर के माध्यम से निकालेंगे तो डीसी बन जाता है, अगर स्लिप रिंग से निकाला जाए तो एसी निकलता है। अतः ऑप्शन नंबर ए सही होगा। कम क्षमता वाले डीसी मशीन का योक बनाया जाता है, यहाँ योग नहीं होगा, योक होगा, तो कास्ट आयरन इसमें सही होगा। ऑप्शन नंबर एक सही है। कम्यूटेटर सेगमेंट के मध्य प्रयोग किया जाने वाला चालक पदार्थ होता है, अचालक पदार्थ होता है, यहाँ पर गलत है, अचालक पदार्थ होता है, अभ्रक होता है। ऑप्शन नंबर सी सही है। आर्मेचर कोर को लेमिनेटेड बनाने का कारण होता है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि आर्मेचर में जो भंवर धारा हानि होती है उसे कम करने के लिए ही आर्मेचर कोर को लेमिनेटेड सिलिकॉन स्टील की पत्तियों द्वारा लेमिनेट करके बनाया जाता है। ऑप्शन नंबर चार सही होगा इसमें। चुंबकीय फ्लक्स के एक समान वितरण के लिए आर्मेचर के चारों ओर क्या स्थापित किया जाता है? योक स्थापित की जाती है, पोलसू स्थापित किए जाते हैं, फील्ड वाइंडिंग स्थापित की जाती है, शक्तिशाली चुंबक ध्रुव स्थापित किए जाते हैं। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं आर्मेचर पर समान रूप से फैलाने के लिए चुंबकीय रेखाओं को पोलसू लगाया जाता है। अतः ऑप्शन नंबर बी सही होगा।
सामान्यतः आर्मेचर प्रतिरोध का मान होता है एक ओम। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि आर्मेचर का प्रतिरोध सबसे निम्न रखा जाता है, क्योंकि यहाँ से ही लोड धारा कम ज़्यादा होती है, तो इसमें अगर प्रतिरोध ज़्यादा होगा तो इसमें वोल्टेज ड्रॉप बहुत ज़्यादा होगा, अतः मशीन गर्म हो जाएगी और वाइंडिंग जल सकती है। अतः आर्मेचर का प्रतिरोध बहुत निम्न रखा जाता है। ऑप्शन नंबर फोर सही होगा इसमें। किसी जनित्र में लैप वाइंडिंग स्थापित करने के कारण क्या है? जैसा कि हम सभी जानते हैं कि डीसी जनित्र में जब वाइंडिंग किया जाता है तो वाइंडिंग दो प्रकार की होती है, lap winding, wave winding. Wave winding में समांतर पथों की संख्या दो होती है, अतः इसमें अधिक वोल्टेज प्राप्त करने के लिए वेव वाइंडिंग किया जाता है। लैप वाइंडिंग अधिक धारा प्राप्त करने के लिए किया जाता है। इसमें समांतर पथों की संख्या वेव वाइंडिंग की तुलना में अधिक होती है, अर्थात लगभग समांतर पथों के समांतर पथों की संख्या इसमें पोलों की संख्या के बराबर होती है, अतः इसमें अधिक धारा और कम वोल्टेज प्राप्त करने के लिए किया जाता है इसका वाइंडिंग। अतः ऑप्शन नंबर सी सही होगा। Four pole simplex lap winding जनित्र में समांतर पथों की संख्या होती है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि सिंप्लेक्स लैप वाइंडिंग में समांतर पथों की संख्या पोल की संख्या के बराबर होती है, अतः ऑप्शन नंबर हमारा दो सही होगा। चार, किसी जनित्र के किसी जनित्र के ब्रश का वोल्टेज ड्रॉप बढ़ जाएगा जब जब लोड धारा बढ़ जाएगी तो ऑप्शन नंबर एक सही होगा इसमें। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि voltage drop I into R होता है, आई का मान जैसे जैसे बढ़ेगा आई इंटू आर का मान भी बढ़ेगा ब्रश पर, अतः लोड धारा बढ़ जाएगी। ऑप्शन नंबर एक सही है। किसी डीसी मशीन के असंतृप्त पोल पर आर्मेचर रिएक्शन का प्रभाव होगा। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि आर्मेचर रिएक्शन के कारण दो प्रभाव होते हैं, डीमैग्नेटाइजेशन इफेक्ट और क्रॉस मैग्नेटाइजेशन इफेक्ट। इसमें ऑप्शन नंबर ए और सी दोनों सही है। अतः किसी डीसी जनित्र में प्रयुक्त इंटरपोल की ध्रुवता होगी। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि डीसी जनित्र में आर्मेचर रिएक्शन में क्रॉस मैग्नेटाइजिंग इफेक्ट को ख़त्म करने के लिए इंटरपोल की व्यवस्था की जाती है। इंटरपोल एक छोटा सा चुंबक होता है जो कि दो मुख्य चुंबकों के बीच में लगाया जाता है जनरेटर में। तो जब इसमें घुमाया जाता है तो घूर्णन की दिशा में चलने पर जो मेन चुंबकीय ध्रुव होता है उसी के आधार पर उसी चुंबकीय ध्रुव के समान इस इंटरपोल की ध्रुवता रखी जाती है। अतः ऑप्शन नंबर दो सही होगा। घूर्णन दिशा में आगामी पोल की ध्रुवता के समान इंटरपोल की ध्रुवता होगी। ऑप्शन नंबर बी सही है। किसी डीसी जनित्र में इंटरपोल का संयोजन किया जाता है। जैसा कि हम सभी जानते हैं इंटरपोल का संयोजन आर्मेचर रिएक्शन को ख़त्म करने के लिए किया जाता है। जैसे जैसे आर्मेचर में करंट का मान बढ़ेगा वैसे वैसे इंटरपोल को अगर श्रेणी क्रम में आर्मेचर के जोड़ दिया जाएगा तो आर्मेचर रिएक्शन का प्रभाव लोड धारा के अनुसार, आर्मेचर करंट के अनुसार वैसे वैसे ख़त्म होता जाएगा। अर्थात आर्मेचर के श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है इंटरपोल को।
बड़ी डीसी मशीन का योक किस पदार्थ का बना होता है? High carbon steel, cast steel, mild steel, wrought iron. तो ऑप्शन नंबर बी सही है इसमें, कास्ट स्टील। डीसी जनित्र की दक्षता होती है 80 से पंचानवे परसेंट तक, ऑप्शन नंबर सी सही। डीसी जनित्र में अंतःध्रुव किस लिए लगाया जाता है? विद्युत वाहक बल बढ़ाने के लिए, प्रति प्रतिध्रुव विद्युत वाहक बल को बढ़ाएगा, मुख्य क्षेत्र की फ्लक्स की शक्ति को घटाएगा बढ़ाएगा, कम्यूटेटर खंड में चिंगारी को घट जाएगा घटाएगा। ठीक है, तो इंटरपोल इसलिए लगाया जाता है कि जब इंटरपोल नहीं लगा रहता है तो आर्मेचर रिएक्शन के कारण असमान तरीके से विद्युत वाहक बल बनता है, अतः असमान धारा प्रवाहित होने के कारण विद्युत वाहक बल से असमान धारा जब प्रवाहित होती है कम्यूटेटर सेगमेंट पर, उसके कारण चिंगारियां बहुत उत्पन्न होती है। अतः आर्मेचर रिएक्शन को ख़त्म कर कर आर्मेचर रिएक्शन को जब ख़त्म किया जाता है तो कम्यूटेटर सेगमेंट में जो चिंगारी उत्पन्न होती है वो भी घट जाती है। अतः ऑप्शन नंबर इसका फोर सही होगा, कम्यूटेटर खंड में चिंगारी को घट जाने घटाएगा। किसी जनित्र की घूर्णन दिशा परिवर्तित करने का क्या प्रभाव है? जैसा कि हम सभी जानते हैं, घूर्णन दिशा परिवर्तन करेंगे हम तो जब फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम लगाएंगे तो इसमें धारा प्रवाह की दिशा भी उलट जाएगी जब घूर्णन दिशा परिवर्तन होगी तो, अतः धारा प्रवाह की दिशा परिवर्तित हो जाएगी। ऑप्शन नंबर बी इसमें सही होगा। डीसी जनित्र में वोल्टेज निर्माण नहीं होने का मुख्य कारण है जनरेटर अंकित गति पर चलता है, फील्ड सर्किट प्रतिरोध क्षेत्र प्रतिरोध की तुलना में अधिक हो सकता है, फील्ड कोर में अवशिष्ट चुंबकत्व मौजूद है, ब्रश उचित संपर्क में नहीं है। अतः हम ऑप्शन नंबर बी सही है, क्योंकि ब्रश जब उचित संपर्क में नहीं रहेगा तो टर्मिनल पर वोल्टेज नहीं मिलेगा। अतः ऑप्शन नंबर।